हेलो गाइज़, आज मैं आप लोगों के साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है Mango Mastani. पूना, मुंबई, महाराष्ट्र, यहाँ ये रेसिपी बहुत ज़्यादा फेमस है। तो चलिए आज मैं आप लोगों के साथ इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। रियली ये टेस्टी और बहुत ही बच्चों को मज़ेदार लगती है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर अल्फांसो वाले जो आम होते हैं ना, वो लिए हैं चार। इनका जो टेस्ट होता है, फ्लेवर दोनों ही बहुत अच्छा आता है। कलर में भी ये बहुत अच्छे लगते हैं और इनका जो हम बनाते हैं Mango Mastani, वो भी बहुत अच्छी रेसिपी बनकर तैयार होती है। सबसे पहले हम ये जो चार आम हैं इनको सॉल्टेड वाटर से धोकर अच्छे से तैयार कर लेंगे और फिर उनको पील कर लेंगे इस तरीके से। थोड़े से आम आप देखिए ज़्यादा, बहुत ज़्यादा पके हुए नहीं होने चाहिए जिससे पीसेस कट जाएं। कुछ इस कैटेगरी के आम आपको लेने हैं। तो देखिए मैं इनको छील रही हूँ जिससे कि इनके हम जब पीसेस काटें तो बराबर कट कर रेडी हो जाएं। तो ये चारों आमों को इस तरीके से हमने छील कर कर लिया है रेडी। अब हम इनको चौकोर पीसेस में कट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से इसके पीसेस बिल्कुल इक्वल बनकर रेडी हो जाएंगे। तो हमें इसी तरीके से इनको कट करना है। तो हमने ये चारों आमों को पूरा पल्प निकाल लेना है इसी तरीके से कट करते हुए। और जब ये पूरा तैयार हो जाएगा तो फिर मैं आगे आपको बताऊंगी। देखो इस तरीके से मैंने चारों आमों को पहले निकाल कर पूरा कट कर लिया है। अब हम इसको मिक्सर में, जार में आधे से ज़्यादा आम आप मिक्सर में डालकर इनका पेस्ट बना लेंगे एक कप दूध के साथ। तो देखिए ये मेरा ग्लास है, आप एक कप से नापेंगे तो एक कप यानी कि 100 ग्राम दूध इसमें मैंने डाला है चार आमों में। एक आम को हमने पीसेस कट करके बचा के अलग रखा है और वन टीस्पून डालिए शुगर, क्योंकि ये आम ऑलरेडी मीठे होते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने इसको दो से तीन बार चलाया है और बहुत ही अच्छा इसका पेस्ट बन गया है। इस तरीके से इसके Mango पल्प से हमें बनाकर रेडी करना है। और इस तरीके से पहले ग्लास में हम ये डालेंगे और जो फिर हमारे पास आइसक्रीम है ना, वो डाल देंगे आप इसमें। इस तरीके से इसके ऊपर से आप डाल देंगे इसमें जो अभी आम काटे थे ना हमने, उन आमों को इसके ऊपर डाल देंगे चार पांच क्यूब्स इस तरीके से। और फिर वापस आपके पास जो Mango आपका शेक बनाकर रेडी किया है उसको वापस से ऊपर से डालेंगे। और थोड़े से इसमें मैंने कट करके डाले हैं ड्राई फ्रूट्स, क्योंकि ड्राई फ्रूट्स का फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। अब वापस से वही प्रोसेस को हमें वापस करना है। फिर वो दोबारा से इसके ऊपर डालेंगे आइसक्रीम इस तरीके से, और फिर आइसक्रीम के बाद इस पर डालेंगे थोड़े से आम के क्यूब्स जो हमने कट किए थे, और थोड़े से डालेंगे इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स जो हमने चॉप कर कर रेडी किए थे। इसमें मैंने पिस्ता और बादाम को यूज़ किया है। आपको काजू अगर पसंद है तो आप उनको भी डाल सकते हैं। अगर मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।